हम देख रहे थे जो टेंजेंट टू द सर्कल, ये हमने देखा था कल। अब टेंजेंट टू द सर्कल में हमने दो तरह की टेंजेंट देखी थी, स्लोप फॉर्म में भी और किसमें, point x one y one पे भी। और ये बताया था T equal to zero tangent रहेगी कब, जब point x one y one किस पर हो, सर्कल पर ही हो। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट और नेसेसरी कंडीशन थी। इसके बाद में हमारे पास में टेंजेंट के क्वेश्चन है जो हम अभी करेंगे, ठीक है। और हमने एक चीज और देखी थी कि ये जो नॉर्मल है, नॉर्मल क्या होती है, तो नॉर्मल में I think किसी को डाउट नहीं है। अब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट हम कैसे निकालेंगे वो भी मैंने बताया था कि पहले आप नॉर्मल बनाएँगे उसी टेंजेंट पे और फिर उन दोनों के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालेंगे। तो यहाँ तक सभी को क्लियर होगा। अब हम चलिए डायरेक्ट क्वेश्चंस पे चलते हैं, क्योंकि आज मैंने बोला था कि टेंजेंट से रिलेटेड हम क्वेश्चन करेंगे जब तक क्वेश्चन नहीं। आज मैंने सिर्फ तीन ही क्वेश्चन लिए हैं और जरूरत पड़ेगी अगर तीन हो जाएँगे तो मैं और क्वेश्चन भी ले सकता हूँ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बट पहले तीन क्वेश्चन करेंगे और आपको ये मैं बता दूँ तीनों क्वेश्चन बहुत ही अच्छे हैं, मेंस और एडवांस दोनों के कॉन्सेप्ट इनसे क्लियर आपके हो जाएँगे, ठीक है। तो जो बच्चे ट्वेल्थ में हैं उनको कुछ कुछ चीजें आगे की भी पता होंगी, जैसे कोड वगैरह हैं, नहीं पता होगी तो हम बता देंगे, बट थोड़ा सा उसका नॉलेज भी आपको होना चाहिए। अब हम इसमें देखेंगे कि सारी चीजें कैसे क्लियर होती हैं। पहला जो क्वेश्चन है बेटा आपका, पहला है find the equation of tangent to the circle x square plus y square minus two x minus four y minus four equal to zero. ठीक है, हमें निकालना है equation of tangent to this circle which are parallel and perpendicular to the line three x minus four y minus seven equal to zero. मतलब एक बार तो पैरेलल वाली इक्वेशन निकालनी है, एक बार परपेंडिकुलर वाली इक्वेशन निकालनी है। तो आपको सबसे पहले तो ये पता करना होगा कि नंबर ऑफ इक्वेशंस कितनी आएँगी, ठीक है ना। आप लोग आंसर पे ना जाइए, कई लोग आंसर चेक करते होंगे। आंसर का देखो मैंने पहले भी कहा है, सही गलत कुछ भी हो सकता है, हम उस पर नहीं जाएँगे, हमें पहले मेथड पता होना चाहिए। तो आप लोग पहला क्वेश्चन करें जल्दी से। आपका देखो दस बज के सात मिनट हुआ है, टेन टू सेवन, और अब मैं इसका आपको टाइम दूँगा थ्री मिनट्स का पहले क्वेश्चन के लिए। थ्री मिनट्स फोर मिनट्स का टाइम दूँगा। हालाँकि मुझे सोल्व करने में थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा क्योंकि आप लोगों को मुझे समझाना भी होगा, तो थ्री मिनट्स का टाइम है अप टू टेन टेन, ठीक है। इज दैट क्लियर? क्लियर है ये बात तो आप चैट में लिख दीजिए क्लियर, और तीन मिनट इसके बाद में आप लोग क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। जल्दी से करिए। हाँ जी करिए अब जल्दी जल्दी। फर्स्ट वाला क्वेश्चन जिसमें पैरेलल और परपेंडिकुलर दोनों ही निकालनी है।
जल्दी कीजिए। हाँ जी, कीजिए, जल्दी कीजिए बेटा, क्योंकि आपको रिकॉलिंग या होना चाहिए कि आपको कौन सा फॉर्मूला इसमें लगेगा, कैसे इसका काम बनेगा, सब आपको पता होना चाहिए। कल के ही बेस पे क्वेश्चन है ये। चलिए एक मिनट और बढ़ा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तक किसी का आंसर नहीं आया मेरे पास में। अगर आधा आंसर आया हो तो वो भी बता सकते हैं। फर्स्ट वाला पॉइंट आ गया हो पैरेलल या परपेंडिकुलर वाला, वो भी आप बता सकते हैं। और नहीं आया हो तो फिर हम बनाएँगे उसको, कोशिश करेंगे, देखते हैं बनी जाएगा भगवान ने चाहा तो। चलिए कोई नहीं, अब मैं करता हूँ सोल्व, देखिए। हाँ जी, बच्चों जिन जिन से क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ वो एटलीस्ट अभी चैट में नो टाइप करें, और जिनसे हो गया है या हो रहा है वो यस टाइप करें जल्दी से, ताकि मैं इस क्वेश्चन को आगे बता सकूँ।
देख लेते हैं अभी कितने बच्चों ने क्या रिप्लाई किया है। नहीं हो पा रहा है। रीजन बताएँगे बेटा क्यों नहीं हो पा रहा है? यस और रिद्धि, बाकी लोग कहाँ हैं? बाकी लोगों का कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा है? हाँ बेटा, आप एक बार टाइप करें एटलीस्ट प्रॉब्लम क्या है आप लोगों को। कोई नहीं, चलिए मैं करता हूँ। और आप लोग देखिए इसको आराम से बैठ के। पहले हम इक्वेशन देख लेते हैं। इक्वेशन है x square plus y square minus two x minus four y minus four. पहले मैं इक्वेशन लिख लेता हूँ। X square plus y square minus two x minus four y minus four equal to zero. ये इक्वेशन ऑफ़ सर्कल है। जरा दोबारा देख लेते हैं जिससे कोई गलती ना हो। X square plus y square minus two x minus four y minus four equal to zero. बिल्कुल ठीक। अब हम इक्वेशन ऑफ़ लाइन देख लेते हैं जिसके पैरेलल और परपेंडिकुलर हमें इक्वेशन निकालनी है। Three x minus four y minus seven equal to zero. तो आपकी जो इक्वेशन ऑफ़ लाइन है वो है three x minus four y minus seven equal to zero. अब कुछ बच्चों का चैट में कुछ आया हुआ है, दो बच्चों का वो मैं देख लेता हूँ। ठीक है, कुछ आंसर जो दिए है एक बच्चे ने, राज आर्यन ने, it may be correct it may be wrong, मैं कुछ कहूँगा नहीं, उस पर भी कमेंट नहीं करूँगा। अब हम देखते हैं, चलिए इसको करना कैसे है। तो देखो, हमें इस सर्कल के ऊपर टेंजेंट निकालनी है जो कि गिवन लाइन के पैरेलल या परपेंडिकुलर हो। तो सबसे पहले मैं इस सर्कल को परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करता हूँ, सेंटर और रेडियस फॉर्म में। तो x minus one का होल स्क्वायर, ठीक है, plus one minus one that will come out to be minus five, उसके बाद में प्लस y minus two का होल स्क्वायर, तो minus four that will come out to be nine. तो ये जो सर्कल है इसका सेंटर हो गया वन कोमा टू और रेडियस हो गया थ्री। ये सभी को क्लियर हो गया होगा। अब मुझे इस सर्कल पे टेंजेंट निकालनी है जो कि गिवन लाइन के पैरेलल हो। पैरेलल हो मीन स्लोप ऑफ़ टेंजेंट क्या होगा? Slope of tangent, slope of tangent which is parallel to given line क्या होगा parallel to given line? Slope of tangent क्या होगा जी? एम, एम कितना था? Minus coefficient of x upon coefficient of y, ये सभी को पता है, तो थ्री बाय फोर।
अब हम पैरेलल वाली इक्वेशन निकालने का ट्राई करते हैं जरा बेटा। तो इक्वेशन देखो क्या थी, y equal to m x plus minus a under root one plus m square. अब लेकिन y की जगह क्या है, y माइनस टू दिया हुआ है। इज दैट क्लियर? जो सर्कल था x square plus y square equal to a square, उसके ऊपर जो टेंजेंट थी वो थी y equal to m x plus minus a under root one plus m square. ये था, ये बात क्लियर हुई। तो यहाँ पर y की जगह क्या आ रहा है, y माइनस टू आ रहा है, तो हम y की जगह क्या रख देंगे, y minus two. Equation of tangent will be y minus two equal to m x minus one plus minus a कितना है जी, a है three, under root one plus m square, m square कितना है नाइन और बाय सिक्सटीन। हाँ जी, ये लाइन सभी को समझ में आई? अगर समझ आई है तो यस टाइप करें, नहीं आई है तो नो टाइप करें जल्दी से, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ आगे। Y minus two equal to m x minus one plus minus three under root one plus nine by sixteen. इसमें किसी को डाउट हो तो नो टाइप करें, समझ नहीं आई हो तो यस समझ में आ गया मतलब यस को। बाकी बेटा, बाकी लोगों को क्या हो रहा है? ओके, नो डाउट। रिद्धि को भी कोई डाउट नहीं है, उज्जवल को भी कोई डाउट नहीं है, बाकी लोग बेटा ठीक है, मतलब यहाँ तक कोई डाउट नहीं है, मैं ये कंसिडर करके चलता हूँ। तो अब हम आगे चलते हैं इसके अंदर। ये यहाँ तक मैंने लिख दिया, तो इसको मैं थोड़ा सा m का वैल्यू भी यहाँ पुट कर देता हूँ, पहले मैंने यहाँ पुट नहीं किया, यहाँ पे पुट कर देते हैं। तो y minus two equal to three by four x minus one plus minus कितना बन जाएगा अंदर ट्वेंटी फाइव है ना, twenty five into five into three fifteen by four. ये क्लियर हुआ सभी को? तो यहाँ तक आई थिंक सभी को क्लियर हो गया होगा। सभी लोग अपने अपने मोबाइल या लैपटॉप में ले रहे हैं, वहां पे आप स्क्रीनशॉट ले लें इस चीज का, और आप लोग इसको आगे मुझे सोल्व करके बताएंगे। ये आपका फाइनल आंसर है, एक बार प्लस से एक बार माइनस से। बस आपको करना क्या है, यहाँ पे कैलकुलेशन करना है, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया सभी को? आई थिंक पैरेलल वाला क्लियर हो गया। यस और नो बताएं बेटा, इसके आगे अगर किसी को दिक्कत हो कैलकुलेशन में तो वो बताएं कि दिक्कत है, और नहीं है तो नो टाइप करें। अगर कैलकुलेशन करने में दिक्कत नहीं है तो आप लोग चैट बॉक्स में नो टाइप करें, और अगर कोई दिक्कत है तो आप अपनी वॉइस ऑन करके मुझसे पूछ सकते हैं।
ठीक है, क्लियर हो गया है। अगर किसी को डाउट है तो वो वॉइस ऑन करके भी मुझसे पूछ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अपनी वॉइस को अनम्यूट करें और पूछ लें। भाई ये तीन चार बच्चे ही आंसर दे रहे हैं, बाकी लोग क्या कर रहे हैं? बाकी लोग देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं इस क्लास को? बेटा आप लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग पार्टिसिपेट क्लास में नहीं करेंगे तो आप नहीं पढ़ पाएँगे, ये बात आप ध्यान रखिए। और ये भी आप दिमाग से कई लोग निकाल दीजिए कि एक कब ऑफलाइन शुरू होगा, कब ऑनलाइन शुरू होगा, कुछ नहीं पता है। इस टाइम कोरोना का टाइम है, कब स्कूल खुलेगी, कब कोचिंग खुलेगी, कोई नहीं जानता। इसलिए अभी हमारे पास में ऑप्शन सिर्फ़ ऑनलाइन पे पढ़ने का है और ऑनलाइन में हम आपको बेस्ट से बेस्ट पढ़ा रहे हैं। तो आप लोग प्लीज़ क्लास के अंदर be on the time first of all और पूरा अच्छे से ध्यान से पढ़ें इस चीज़ को। इस चीज़ में कोताही ना बरतें, आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। आपका कंपटीशन सिर्फ़ आपके दोस्तों से नहीं है, आपका कंपटीशन ऑल ओवर इंडिया के बच्चों से है। कम से कम दस लाख बच्चे एग्ज़ाम में बैठेंगे और वो कम नहीं होने वाले हैं। आप ये सोचो कि कोरोना के कारण आधे बच्चे नहीं देंगे एग्ज़ाम या कुछ हो जाएगा, ऐसा नहीं है। तो इसलिए आप लोग प्लीज़ पार्टिसिपेट करें, बाकी लोग भी। तो चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैं आगे चलता हूँ इसके अंदर। अब मैं इसको रब कर रहा हूँ। अब मैं परपेंडिकुलर वाला लेता हूँ, परपेंडिकुलर वाला लेता हूँ मैं अब। अब मैं परपेंडिकुलर वाला लूँगा यहाँ पे। उसके लिए अब हम आगे चलते हैं। मैंने यहाँ से इसको हटा दिया है। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन था इसमें वो ये था कि slope, find the equation of tangent which is perpendicular to the given line. तो which is perpendicular to the given line ये आ गया। तो उसका स्लोप कितना होगा? देखिए इसका स्लोप था थ्री बाई फोर, तो उसका आएगा माइनस फोर बाई थ्री, क्योंकि लाइन परपेंडिकुलर है। अब लाइन परपेंडिकुलर है तो अगेन हम y minus two equal to m, m का वैल्यू कितना है? Minus four by three x minus one plus minus, हाँ जी, प्लस माइनस स्लोप का वैल्यू कितना आएगा? रेडियस का वैल्यू थ्री, स्लोप का वैल्यू तो वही रहेगा one plus sixteen by nine. अब मैं इसको फर्दर थोड़ा सा आगे लिख देता हूँ, y minus two equal to minus four by three x minus one, ठीक है, प्लस माइनस, देखो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर बच जाएगा फाइव। तो ये आपका final equation of the lines बन गया which are perpendicular to the given line and this is the equation of tangent. ये है टेंजेंट। क्या ये वाली बात क्लियर हुई? यस और नो? क्लियर है तो यस, नो है तो नो। जल्दी बताएँ मुझे, यहाँ तक कोई डाउट हो, किसी को कुछ समझ ना आया हो?
क्लियर है? तो एक बात बताइए बेटा कि नंबर ऑफ़ टेंजेंट्स कितनी आई इस केस में? Total number of tangents which are parallel and perpendicular, number of tangents कितनी हुई बताएँ जरा। Number of tangents which are parallel and perpendicular कितनी हुई? Total number of tangents one two three four five, okay four four, दो पैरेलल आ गई और दो परपेंडिकुलर आ गई। वेरी गुड। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। वेरी गुड, सभी लोग आंसर भी दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले हम। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जरा। ये देखिए सेकंड वाला, find the equation of tangent drawn to the circle x square plus y square minus six x plus four y minus three equal to zero from the point seven comma four lying outside the circle. Also find the point of contact. तो हम पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट भी निकालेंगे, वो हमने तरीका बताया था नॉर्मल निकाल के, लेकिन पहले आप इसमें क्या करेंगे, ये क्वेश्चन आप लोग सोल्व करें। अभी टेन ट्वेंटी वन हुआ है, हम टेन ट्वेंटी फोर तक का टाइम दे रहे हैं, टेन ट्वेंटी फाइव तक का ले लीजिए, चलिए ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स तक, चार मिनट्स हैं अभी से टेन ट्वेंटी टू से। आप लोग इसको सोल्व करें जल्दी से, नहीं होता है तो फिर मैं बताऊंगा। और बट मैं पहले कभी भी क्वेश्चन को सोल्व नहीं करता हूं, पहले क्वेश्चन बच्चों को देता हूं ताकि उसमें एटलीस्ट सभी को पता लग जाए कि हमारी गलती क्या है और क्या हम थ्योरी को डायरेक्ट इंप्लीमेंट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। तो मैं ये चाहता हूं कि जो भी बच्चे हैं वो डायरेक्टली थ्योरी को एक बार इंप्लीमेंट करके देखें कि थ्योरी आपसे डायरेक्ट इंप्लीमेंट होती कि नहीं होती, क्योंकि अगर थ्योरी आप डायरेक्ट इंप्लीमेंट कर देंगे तो इसका मतलब आपको बहुत अच्छा चीजें आ रही हैं। Please show the question, I was unable. ठीक है, मैं दोबारा से दिखा देता हूँ क्वेश्चन को, कोई दिक्कत नहीं है। एक मिनट मैं दोबारा से शेयर कर देता हूँ। ये देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका ये वाला, थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ। ये वाला क्वेश्चन है बेटा, second question. Find the equation of tangent drawn to the circle x square plus y square minus six x plus four y minus three equal to zero from the point seven comma four that is lying outside the circle. Also find the point of contact. तो ये आपको करना है, तो जरा इसको करिए जल्दी से, जो मैंने टाइम दिया है गिवन उसमें आप करिए, जल्दी जल्दी कीजिए इसको प्लीज। तो सेकंड क्वेश्चन आप लोग करिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
और आप लोगों को टेंजेंट से रिलेटेड एक सीट भी प्रोवाइड कराई गई है, वो भी करिए। उसके बाद में आपको और एक अच्छी सी सीट भी प्रोवाइड कराई जाएगी, डीपीपी जो बोलते हैं जिसको, एक और अच्छी डीपीपी भी प्रोवाइड कराई जाएगी जिसमें और अच्छे क्वेश्चन होंगे, लेकिन वो सब कंप्लीट टॉपिक होने के बाद में, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस मिक्सिंग के होंगे, हर टॉपिक का मिक्स क्वेश्चन होगा, वो लास्ट में हम डीपीपी प्रोवाइड कराएँगे जब हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसको कर लेंगे तो आपका सर्कल पूरा कंप्लीट हो जाएगा, आपको आए बाएँ दाएँ सब जगह से सारी चीजें समझ में आ जाएँगी। उसके बाद पहले तो हमें टॉपिक वाइज कंसंट्रेट करना है कि टेंजेंट चल रहा है तो टेंजेंट समझ आए, और नॉर्मल चल रहा है तो नॉर्मल समझ में आए, और कोड चल रहा है तो कोड समझ में आए। आज एक तरह से क्वेश्चन आंसर का ही सेशन है। एक मिनट मुझे, एक मिनट और बचा है आपके लिए क्वेश्चन करने के लिए। देखिए आप लोग ये भी देख रहे होंगे कि क्वेश्चन करने में कितनी जल्दी से टाइम निकल जाता है, क्या होता है। क्वेश्चन करने में टाइम बहुत जल्दी निकलता है, हमें पता भी नहीं लगता कब टाइम निकल गया। ऐसे ही पेपर के अंदर होता है, हम पेपर करने बैठते हैं, हमें लगता है अभी तो बहुत टाइम है, लेकिन जैसे आप पेपर करते हैं टाइम पूरा निकल जाता है। और निकल इसीलिए जाता है कि हमने हमारी तैयारी कहीं ना कहीं कमजोर होती है। एक मिनट का टाइम और बचा है, जल्दी एक से भी कम का ही बचा है। किसी का आंसर आया? तो इसमें एक नई चीज और देखने को मिलेगी आपको, वो भी मैं बताऊँगा। चलिए आंसर नहीं आया, कोई बात नहीं। अब हम इसको लिखना शुरू करते हैं। सर्कल का इक्वेशन है, मैं क्वेश्चन दोबारा पढ़ देता हूँ। X square plus y square minus six x plus four y minus three equal to zero, ये सर्कल का इक्वेशन है। और सेवन कॉमा फोर से एक टेंजेंट हम ड्रॉ कर रहे हैं, दो टेंजेंट, क्योंकि पॉइंट क्या है आउटसाइड है, और आउटसाइड से हमेशा दो टेंजेंट आती है, ये सभी को पता होगा। तो अब हम इसको ड्रॉ करना शुरू करते हैं। कैसे कैसे बनेगा question, x square plus y square, ये चलिए मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और क्वेश्चन को एक बार हम दोबारा से देख लेते हैं।
क्वेश्चन आपका है x square plus y square minus six x plus four y minus three minus six x plus four y minus three is that clear? तो मैं इक्वेशन ऑफ सर्कल लिख देता हूँ, x square plus y square minus six x plus four y minus three equal to zero. ये आपका इक्वेशन ऑफ सर्कल आ गया जी। अब हमारे पास में सर्कल के इक्वेशन के अलावा क्या है, पॉइंट है सेवन कोमा फोर जिससे हमें टेंजेंट ड्रॉ करना है। The point is seven comma four, तो पॉइंट आपका है seven comma four, point P seven comma four. इससे हमें दो टेंजेंट ड्रॉ करनी है। एक बार मैं इसका डायग्राम भी बना देता हूँ ताकि थोड़ा सा और क्लियर हो जाए। देखो ये एक सर्कल है, ठीक है। अब इस सर्कल में आपकी दो टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है हमें, एक तो ये टेंजेंट हो गई, दूसरी टेंजेंट ये हो गई। अब ये जो पॉइंट था P, अब हम इस पे दोबारा आ जाते हैं। पॉइंट P क्या है, सेवन कोमा फोर, इससे दो टेंजेंट ड्रॉ करनी है और ये आपका जो सेंटर है वो कितना है, हाँ जी माइनस थ्री, तो थ्री कोमा माइनस टू, ये आपका सेंटर हो गया, minus g comma minus F, ठीक है। अब हमारे पास में क्या गिवन है कि सेवन कोमा फोर, इसका रेडियस भी पता कर लेते हैं सर्कल का। सर्कल का रेडियस कितना है, रेडियस आपका आ गया nine plus four thirteen plus three sixteen, means radius equal to four. ये आपकी क्लियर बन गया, ये पिक्चर बन गई। ये दो टेंजेंट है जो कि सेवन कोमा फोर से पास हो रही हैं। तो हमारा इक्वेशन ऑफ सर्कल हमें पहले अगेन किसमें ड्रॉ करना पड़ेगा, सेंटर फॉर्म में। तो सेंटर फॉर्म में क्या बन गया, एक्स माइनस थ्री का whole square plus y minus minus plus two का whole square equal to sixteen. Is that clear? क्या ये सर्कल का इक्वेशन सभी को क्लियर हुआ कि ये इक्वेशन बनेगा? यस और नो, जल्दी। क्लियर है तो यस, नहीं है तो नो। बहुत ही बेसिक चीज है, जल्दी बताएँ भैया, टाइप करें। क्लियर है तो यस, नहीं है तो नो। यस, वेरी गुड, मतलब क्लियर है सभी लोगों को। अब हम आगे चलते हैं बेटा इसके अंदर कि ये जो सर्कल है हमें कैसे आगे काम करना है इसके ऊपर।
अब हम इसमें आगे काम करते हैं बेटा इसको। तो क्या करेंगे? हमें कोई जल्दी नहीं है, हम बहुत आराम से चलने वाले लोग हैं और आपको भी कोई जल्दी नहीं होनी चाहिए क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए। तो इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट हम लिखते हैं। अभी अभी हमने देखा y minus Y one था तो इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट हम लिखेंगे y plus two जो टेंजेंट का इक्वेशन हमने पिछले क्वेश्चन में लिखा था। M x minus three plus minus a a कितना है? Four under root one plus m square. ये इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट बन गई आपकी। This is called tangent. This is what equation of tangent. ठीक है? ये आपका टेंजेंट बन गया। अब यहाँ तक कहीं किसी को डाउट तो नहीं है। अब हम आगे चलते हैं। ये जो टेंजेंट है, आपको पता है कि ये इसमें स्लोप एम स्क्वायर है। एम में क्वाड्रेटिक का दो टेंजेंट हंड्रेड परसेंट दो टेंजेंट होंगी और point P seven comma four से ये पास हो रही है जी। बिल्कुल पास हो रही है। तो सेवन कोमा फोर से पास हो रही है तो हम सेवन कोमा फोर पुट कर देते हैं। तो फोर यहाँ पुट करेंगे तो टोटल कितना बनेगा? सिक्स। सेवन माइनस फोर कितना बनेगा? Four m plus minus four under root one plus m square. Clear? मैं इसको फोर एम को इधर भेज देता हूँ। तो देखिए क्या बन गया, six minus four m equal to plus minus four under root one plus m square. यहाँ तक क्लियर हो गया सभी को? अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे स्क्वायरिंग बोथ साइड करते हैं। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो देखिए आएगा thirty six plus sixteen m square बेटा, sixteen m square minus twenty four into two forty eight m equal to कितना आएगा, sixteen plus sixteen m square. ये बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, उसको आपको देखना होगा। देखिए, हाँ जी, यहाँ तक समझ आया? यस और नो जल्दी बताएँ मुझे ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ। यस और नो प्लीज, समझ आया हो तो यस, जल्दी से चैट बॉक्स में टाइप करें और जल्दी सभी लोग टाइप करें यस और नो। वेरी गुड बेटा। और झूठी हामी ना भरना कोई भी, है ना, कि और लोग हामी भर रहे हैं तो मैं भी झूठी हामी भर देता हूं, ऐसा नहीं होना चाहिए। चलिए अब हमारा यहाँ तक क्लियर हो गया, तो अब हम आगे चलते हैं। तो इसमें जो एक इंपॉर्टेंट चीज है वो मैं देखता हूं कि देखो 16 एम स्क्वायर इस साइड में है और 16 एम स्क्वायर इस साइड में है, ये दोनों कैंसिल हो जाएँगे।
ये दोनों कैंसिल हो जाएँगे। तो m की तो वैल्यू एक ही आएगी यहाँ पे। तो मैं यहाँ पर ये थोड़ा सा जो सर्कल है, ये मैं सेव कर लेता हूँ इसको, मैंने सेव कर लिया, आपको मिल जाएगा। और रिकॉर्डिंग भी आज हो रही है, रिकॉर्डिंग भी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर हम देखते हैं, इसको रब कर देते हैं ये सर्कल वाला जो पार्ट है यहाँ पे, क्योंकि ये अभी हमारे कोई काम का नहीं बचा है तो हम इस स्पेस को यूज़ कर लेंगे अभी, ठीक है ना? तो ये देखो, आपका जो सर्कल, ये सिक्सटीन एम स्क्वायर से सिक्सटीन एम स्क्वायर कैंसिल हो रहा है तो हमारे पास में आंसर कितना बन रहा है, मैं उसको देख लेता हूँ यहाँ पे जरा, कितना बनेगा? Minus forty eight m equal to कितना बन जाएगा? Eight m equal to that will come out to be sixteen उधर जाएगा, थर्टी सिक्स तो माइनस ऑफ़ ट्वेंटी, तो m कितना बन जाएगा आपका? फाइव बाय ट्वेल्व, ठीक है, फाइव बाय ट्वेल्व बन गया m। तो m का मैंने तो बोला था दो टेंजेंट आएँगी, लेकिन यहाँ तो m की एक ही वैल्यू आ रही है, तो m की दूसरी वैल्यू क्या आएगी, कोई बता सकता है? Can you tell me? हाँ जी बताइए, चैट बॉक्स में लिखिए या आवाज को अनम्यूट करके बताइए मुझे कि m की दूसरी वैल्यू क्या आएगी, क्योंकि टेंजेंट तो दो बनेगी हंड्रेड परसेंट, उसमें तो कहीं कोई डाउट बचा ही नहीं। जल्दी बताएँ बेटा जल्दी, क्योंकि आज यही क्वेश्चन हम कर पाएँगे। M की वैल्यू कोई बताएगा? चलिए नहीं बताएगा, कोई बात नहीं। हाँ कोई बच्चा बताएगा m की वैल्यू? वॉइस अनम्यूट करके बता दे, चाहे चैट बॉक्स में लिख के बता दे मुझे।
एम की वैल्यू फाइव बाई ट्वेल्व।
नहीं, ये जो minus five by twelve Riddhi ने लिखा है बेटा गलत है, मे भी कुछ नहीं होता है बेटा, बी श्योर ये गलत है हंड्रेड परसेंट। चलिए कोई नहीं, मैं बता देता हूँ। देखो आपके एम के दो वैल्यू आएँगे हंड्रेड परसेंट। आपका देखिए यहाँ से इसमें जाइए सिक्सटीन एम स्क्वायर से सिक्सटीन एम स्क्वायर, देखो मैं आपको स्पॉटलाइट के थ्रू दिखाता हूँ। सिक्सटीन एम स्क्वायर, ये जो था सिक्सटीन एम स्क्वायर, ये सिक्सटीन एम स्क्वायर, दोनों क्या हो रहे हैं आपस में कैंसिल हो रहे हैं, हो रहे हैं। ये देखिए ये आपके दोनों कैंसिल हो रहे हैं। अब आप देखो इसके अंदर दोनों साइड में आपको पता है कि ये फाइनाइट इक्वेशन है, तो आप इसमें m की वैल्यू इन्फिनिटी रखो, क्योंकि m square है तो दो वैल्यू आएँगी हंड्रेड परसेंट। तो एक तो m five by twelve आ गया कैंसिल करने से, दूसरा आप m की वैल्यू इन्फिनिटी रखो जरा यहाँ पे, तो इन्फिनिटी रखते क्या ये सेटिस्फाई करेगी, यस और नो? क्या ये इक्वेशन m की वैल्यू इनफाइनाइट रखने से LHS और RHS satisfy करेगा, क्योंकि इधर भी इन्फिनिटी इधर भी इन्फिनिटी। हाँ जी, m की वैल्यू इनफाइनाइट आएगी।
बिल्कुल आएगी। तो अब मैं m की वैल्यू दूसरी आएगी आपकी इनफाइनाइट। तो आप हमेशा एक इसमें रूल बना लीजिए अब कि जब भी आपका m कैंसिल हो जाए, m स्क्वायर कैंसिल हो जाए, तो m की एक ही वैल्यू आएगी तो दूसरी वैल्यू आपकी हमेशा इनफाइनाइट बन जाएगी। ठीक है? जब भी आपका m कैंसिल हो जाए, m square, if you are getting m square cancelled, then the second value of m will always be infinite because it is the only value which satisfies the equation. Is that clear now? तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है, जब भी m स्क्वायर कैंसिल हो रहा है आप m की वैल्यू इनफाइनाइट रखेंगे ही रखेंगे। क्लियर? अब मैं आगे चलता हूं बेटा कि मेरे पास में दो आ गई। अब मैं इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पे आता हूं, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पे आता हूं। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या थी देखना, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या है, equation of tangent, equation of tangent के दो फॉर्मेट है मेरे पास। पहला फॉर्मेट जब स्लोप कितना है इनफाइनाइट और टेंजेंट कहां से पास हो रही है सेवन कोमा फोर से, ठीक है। और दूसरा फॉर्मेट मेरे पास क्या है टेंजेंट का, दूसरी टेंजेंट कौन सी है मेरे पास, सेकंड टेंजेंट आपकी जब स्लोप कितना है फाइव बाय ट्वेल्व और पॉइंट कितना है सेवन कोमा फोर। क्योंकि आपने देखा था जब हमने डायग्राम बनाया था उसके अंदर आपने ये चीज देखी थी कि जो टेंजेंट है सेवन कोमा फोर से पास हो रही है और दो टेंजेंट है तो दो स्लोप थे। ये बात क्लियर हुई यस और नो, जल्दी बताएं मुझे क्योंकि I am running off out of time, please. दो टेंजेंट बननी है, एक तो आपकी ये वाली और एक आपकी ये वाली। Yes, fully cleared, very good बेटा। अब देखो ये जो पहली टेंजेंट हम बनाएंगे, देखिए अब हम पहली टेंजेंट जो बनाएंगे वो क्या होगी, equation of tangent will be, tangent is what, it is a line only that is having slope and passing through a point, तो y minus four y minus y one equal to infinite of x minus seven. अब आप इनफाइनाइट को इस साइड ले जाएंगे तो आपका क्या बन जाएगा, answer will be x minus seven equal to y minus four upon infinite. अब देखिए समथिंग बाय इनफाइनाइट क्या होता है, zero, something by infinite is zero, so x minus seven equal to zero. This is the first equation of tangent. Second equation मैं लिख ही देता हूं, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, y minus four equal to five by twelve x minus seven. तो ये बात क्लियर हो गई सभी को, यस और नो? ये दो टेंजेंट आपकी बनेगी और आपका एम स्क्वायर में वैल्यू था तो दो टेंजेंट हंड्रेड परसेंट बनेगी और ये दोनों आपकी टेंजेंट बनेगी। Is that clear now?
यस और नो? आज के सेशन में कोई डाउट हो किसी को? और अब आप हाँ जी बोलिए यस और नो। आज के सेशन में कोई डाउट है? चलो बहुत बढ़िया, नो प्रॉब्लम। आज जिसको डाउट नहीं है वो लिख दीजिए नो प्रॉब्लम या ऑल are cleared, जो भी आप लिखना चाहें मतलब। ठीक है, वेरी गुड, कोई डाउट नहीं है किसी को भी, बहुत अच्छा है बेटा। अब आप लोगों को जो एक और क्वेश्चन है वो हम देखेंगे, लेकिन आज हमारे पास टाइम कम है तो मैं सिर्फ क्वेश्चन बता के आपको छोड़ रहा हूँ, ठीक है। वो क्वेश्चन हम देख लेते हैं पहले कि क्वेश्चन क्या है जी। क्या क्वेश्चन ये जो है देखिए, find the locus of a point. आज नहीं होगा तो हम कल डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं एक चाहूँगा बच्चे सभी करके लाएँ इसको। Find the locus of the pair of point of intersection of the pair of tangent drawn to this circle from the point alpha and beta where alpha minus beta equal to 120 degree. यहाँ पर आपको पैरामेट्रिक का यूज करना है, ठीक है। ये मैं आपको बता देता हूँ, ये आप क्वेश्चन को ट्राई करके कल मुझे बताएँगे। मैं ये क्वेश्चन पूछने के बाद में ही कोड, डायरेक्टर सर्कल और जो भी चीजें इसमें आगे आती हैं वो मैं शुरू करूँगा, उससे पहले शुरू नहीं करूँगा। तो ये क्वेश्चन आप लोग सोल्व करके लाएँगे। आज के सेशन में हमने क्या किया, दो क्वेश्चन किए टेंजेंट के अलग अलग टाइप के। इससे हमें ये भी पता चला कि जब भी एम स्क्वायर आता है और एम स्क्वायर कैंसिल हो जाता है तो आपका एक वैल्यू एम का इनफाइनाइट ही बनेगा और दूसरा वैल्यू आपका फाइनाइट वैल्यू निकल जाएगा। उसके बेस पे हम आंसर निकाल सकते हैं। और आपको एक और चीज सीखने को मिली होगी कि जब भी आपका पॉइंट पता हो और स्लोप पता हो तो आप उसी हिसाब से उस चीज को करके चलेंगे। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, ठीक है बेटा। मैं स्क्रीन को स्टॉप कर देता हूं और आज की क्लास के लिए जो भी है आपको पीपीटी डीपीपी मिल चुकी है कल ही क्लास में, उसको आप लोग सोल्व करेंगे, ठीक है। Thank you. सबको समझ में आया आज का क्वेश्चन के लिए बेटा जो क्वेश्चन रिपीट करने की एक अमरजीत ने।